aarti drugs का स्टॉक प्राइस लास्ट फाइव मंथ्स में सेवन टाइम्स हुआ। इसका मतलब आप सिर्फ वन लाख इन्वेस्ट करते हैं मार्च 2020 में तो आपके जो प्रॉफिट्स हो गए वो सिर्फ फाइव मंथ्स में लगभग सिक्स लाख के आपको प्रॉफिट मिल जाता। तो इसका बेसिकली क्या रीजन है? इसके अलावा आप देखोगे तो उनके जो प्रॉफिट्स है यानी कंपनी के प्रॉफिट्स वो क्वार्टर वन 2020 के कंपैरिजन में आप लास्ट ईयर में देखोगे तो ईयर ऑन ईयर यहाँ पे लगभग फोर टाइम्स उनके प्रॉफिट्स इंक्रीज हुए हैं। तो यहाँ पे इसके फंडामेंटल रीजन क्या है, क्या क्या ऐसे अलग अलग फैक्टर्स है जो एपीआई इंडस्ट्री में फिलहाल में प्ले हो रहे हैं, और ये जो कंप्लीट एपीआई इंडस्ट्री है, अलग अलग जो मैन्युफैक्चरर्स है उनके प्रॉफिट्स इतने ज्यादा बढ़ क्यों गए हैं और इसका रिफ्लेक्शन स्टॉक प्राइस में क्यों आ रहा है, इसके बारे में ये वीडियो में काफी डिटेल में जानकारी लेंगे। ये काफी डिटेल वीडियो होगा, काफी टेक्निकल चीजें भी मैं आपको बताऊंगा और एग्जैक्टली क्या रीजन से उनके प्रॉफिट्स इंक्रीज होने के, इसके बारे में हम काफी डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो यदि आप मेरे चैनल पे नए हो और आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो जरूर आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यही चैनल पे आपको काफी डिटेल में fundamental analysis, टेक्निकल एनालिसिस और जो क्वार्टरली के रिजल्ट्स होते हैं इसके बारे में हम काफी डिटेल में डिस्कस करते हैं। मैं Instagram और ट्विटर पे भी एक्टिव हूँ, तो आप मुझे वहां पर भी फॉलो कर सकते हो। पहले हम aarti drugs के माइलस्टोन से शुरू करेंगे। तो ये जो कंपनी है वो 1984 में शुरू हुई थी, बाद में 1993 में उन्होंने बीएसई में लिस्टिंग किया और 1996 ये ईयर काफ़ी इंपॉर्टेंट है कंपनी के लिए, क्योंकि अलग-अलग जो सेवन कंपनीज थी उनको आप देखोगे तो उनका अमलगमेशन हुआ। इसका मतलब उन्होंने कंसोलिडेट किया या एक मर्जर हुआ। तो इसमें अलग-अलग कंपनीज का नाम आप देख सकते हो, जैसे कि रूपल केमिकल्स, राशेश केमिकल्स, इसके अलावा Manjarati chemicals, Manjarati plasticiser private limited, effective chemicals, star aluminium industries और एवेज वायर इंडस्ट्रीज। ऐसे अलग-अलग जो सेवन कंपनीज थे उनका एक कंपनी में आप देखो तो कंसोलिडेशन हुआ। बाद में 2003 में उन्होंने एनएससी यानी नेशनल स्टॉक एक्सचेंज पे लिस्टिंग किया। 2008 में उनका जो प्लांट है उसको यूएसएफडीए का अप्रूवल मिला। इसके आगे जाके हम और डिटेल में डिस्कस करेंगे 2015 में क्या हुआ था, उनको बेसिकली 483 का इंपोर्ट अलर्ट जारी हुआ था, तो इसके क्या डिटेल्स है हम वीडियो में आगे देखेंगे। 2011 में उनका जो कंप्लीट बिजनेस था यानी कंसोलिडेटेड बिजनेस, उसका टर्नओवर 500 करोड़ का उन्होंने कंप्लीट किया और 2014 में वही उन्होंने 1000 करोड़ को कंप्लीट किया। यानी 2011 टू 2014 आप देखोगे तो ये काफ़ी एक बेटर पीरियड था, काफ़ी हाई ग्रोथ उन्होंने किया था। और वही समय में 2014 में उन्होंने पिनाकल लाइफ साइंसेस ये जो कंपनी है उसमें 100% का स्टेक लिया। ये उनका बेसिकली सब्सिडरी है। इसमें आप देखोगे तो इसका यूज जनरली जो फॉर्मुलेशन का बिजनेस है उसमें वो यूज करते हैं। aarti drugs के आप देखोगे तो मेजरली तीन कैटेगरीज आ जाते हैं जिससे उनके बिजनेस के रेवेन्यूज आते हैं। सबसे बड़ा उनका जो कैटेगरी है वो एपीआई का सेगमेंट है, यानी एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट वो मैन्युफैक्चर करते हैं, जो आप देखोगे तो दवाई में एक इंपॉर्टेंट सब्सटेंस होता है।
सेकेंड उनका आप देखोगे तो वो फॉर्मुलेशन का बिजनेस है, जिसके लिए उन्होंने पिनाकल लाइफ साइंस ये जो सब्सिडरी है उसका फॉर्मेशन किया है। और थर्ड इंपॉर्टेंट कैटेगरी आप देखोगे तो वो स्पेशलिटी केमिकल्स का है। तो ये सारे कैटेगरीज जो है उसके बारे में हम वीडियो में आगे जाके काफ़ी डिटेल में डिस्कस करेंगे। 2015 में आप देखोगे तो aarti drugs ने उनका प्रॉफिट बिफोर जो टैक्स है तो उन्होंने 100 करोड़ का कंप्लीट किया, तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट अचीवमेंट है। और 2017 में जो पिनाकल लाइफ साइंसेस है, जो उनका फॉर्मुलेशन ये स्पेसिफिकली जो कैटेगरी है उसमें उन्होंने टर्नओवर 100 करोड़ का अचीव किया। टर्नओवर आप देखोगे तो इसका मतलब सेल्स या उन्होंने कितने रेवेन्यूज वो बिजनेस से जनरेट किया है। 2019 में उनका जो कंप्लीट कंसोलिडेटेड बिजनेस है यानी एपीआई, स्पेशलिटी केमिकल्स और फॉर्मुलेशन, वो सारा मिला के आप देखो तो उन्होंने 1500 करोड़ का टर्नओवर 2019 में अचीव किया। 2020 में कंपनी ने दो मेजर अचीवमेंट्स किए। एक हो गया उनका पीबीटी यानी प्रॉफिट बिफोर टैक्स, उन्होंने 150 करोड़ को अचीव किया, और पैट यानी प्रॉफिट आफ्टर टैक्स उन्होंने 100 करोड़ का अचीव किया। और उसके बाद में सबसे इंटरेस्टिंग चीज आप देखोगे तो क्वार्टर वन 2021 में यानी करंटली जो रिजल्ट आया था जून क्वार्टर का, उसमें उनका जो पैट था वो सिर्फ वन क्वार्टर का, सिंगल क्वार्टर का 80 करोड़ का था। यानी उनका जो लास्ट ईयर में कंप्लीट ईयर का जो रेवेन्यू आया था उसका 80% रेवेन्यू तो आप देखो तो फर्स्ट क्वार्टर में हुआ। तो इसके वजह से जो स्टॉक का प्राइस है वो भी काफी बढ़ गया है। लगभग जो स्टॉक है वो मार्च के लेवल से, मार्च में जो स्टॉक है वो 400 रुपीज के आसपास ट्रेड करता था, 400 टू 500 रुपीज, और फिलहाल में आप देखो तो स्टॉक ने लगभग 3000 रुपीज का हाई किया है। तो ये आप देखो तो लगभग वो जो स्टॉक है वो सिक्स टू सेवन टाइम्स हुआ है। और उसके क्या रीजन से हम इसके बारे में ये वीडियो में काफी डिटेल में डिस्कस करेंगे। अभी हम देखते हैं कि aarti drugs कौन कौन से अलग अलग जो एपीआईज है वो मैन्युफैक्चर करते हैं, इसके रिलेटेड उनके कहाँ पर प्लांट्स है, टोटल उनकी कैपेसिटी क्या है एपीआई की, टोटल प्रॉफिट में कितना कंट्रीब्यूशन आता है अलग अलग उनके बिजनेस सेगमेंट। जैसे कि मैंने आपको बताया एपीआई का बिजनेस सेगमेंट है, फॉर्मुलेशन का बिजनेस सेगमेंट है और स्पेशलिटी केमिकल्स का है। तो पहले हम देखते हैं कि उनका मेटफॉर्मिन ये जो प्रोडक्ट है जो जनरली डायबिटीज को ट्रीट करने के लिए यूज होता है, उसमें वो one of the largest producer है टोटल वर्ल्ड में। सेकेंड aarti drugs का प्रोडक्ट देखोगे तो उसका नाम है फ्लोरोक्विनोलोज। इसमें अलग अलग फ्लॉक्सेसिन आते हैं जैसे कि ciprofloxacin, gemifloxacin, levofloxacin, norfloxacin, ofloxacin, ऐसे अलग अलग टाइप्स है, जनरली एंटीबायोटिक्स है। इसके भी हम डिटेल जो है वह आगे जाके देखेंगे। रिसेंटली गवर्नमेंट ने कुछ एंटी डंपिंग ड्यूटीज भी लगाए हैं, इसके भी डिटेल्स ये कंप्लीट वीडियो में देखेंगे। तो ये जो सारे अलग अलग डिटेल्स मैंने आपके साथ शेयर किए हैं उसके लिए काफी रिसर्च लगता है और ऐसे आपको कोई भी यूट्यूब चैनल पे नहीं मिलेगा, क्योंकि यहाँ पर मैं सिर्फ जो न्यूज़ है वो न्यूज़ बेस्ड यहाँ पे आपको अपडेट नहीं दे रहा हूँ। कंप्लीटली उसके क्या रीजन से आगे जाके aarti drugs के बिजनेस में क्या हो सकता है, उनके प्रॉफिट्स आ सकते हैं या नहीं है, कितना सस्टेनेबल है, फिलहाल में स्टॉक का प्राइस इतना क्यों बढ़ा है, इसके सारे जो फंडामेंटल रीजन है इसके बारे में ये वीडियो में काफी डिटेल में डिस्कस किया है। तो यदि आपको मेरे वीडियो से हेल्प मिल रहा है, आपके इन्वेस्टिंग में इसका बेनिफिट हो रहा है, तो जरूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ये वीडियो आप आपके फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कीजिए ताकि उनको भी इससे बेनिफिट मिल जाएगा। अभी हम aarti drugs का थर्ड प्रोडक्ट देखते हैं जिसका नाम है टिनिडाजोल। तो टिनिडाजोल ये जो प्रोडक्ट है उसमें भी वर्ल्ड में उनके पास लार्जेस्ट कैपेसिटी है या लार्जेस्ट वो प्रोड्यूस कर रहे हैं। उसके बाद में मेट्रोनिडाजोल बेंजोलेट, ये उनका जो एपीआई है या ये जो प्रोडक्ट है वो बेसिकली एंटीबायोटिक है और उसका यूज इन्फेक्शन को ट्रीट करने के लिए होता है। केटोकोनाजोल ये जो प्रोडक्ट है उसका यूज स्किन के जो डिसीजेस है उसको ट्रीट करने के लिए होता है। नीमसुलाडाइन और ये एक एंटी इंफ्लेमेटरी ड्रग है। उनके पास टोटल 50 से ज्यादा जो एपीआईज है उनका वो मैन्युफैक्चर करते हैं और जो फिनिश प्रोडक्ट्स है वो 80 से ज्यादा है। टोटल जो एक्सपोर्ट से रेवेन्यू आता है वो कंप्लीट कंसोलिडेटेड बिजनेस का 34% का है और मंथली जो एपीआई की कैपेसिटी है वो 3588 मैट्रिक टन की है। और ये एपीआई कैपेसिटी के बारे में हम आगे जाके और डिटेल में डिस्कस करेंगे, जिसमें हम देखेंगे कि टोटल इंस्टॉल कैपेसिटी कितना है, इसमें से वो प्रोड्यूस कितना करते हैं और कैप्टिवली कितना कंज्यूम करते हैं, यानी एज अ रॉ मटेरियल कितना वो कंज्यूम करते हैं। टोटल एपीआई के जो प्लांट का एरिया है वो 34,071 स्क्वायर मीटर का है और रेवेन्यू, ईबीटा और profit after tax के जो डिटेल्स है जब हम फाइनेंशियल को डिस्कस करेंगे तभी इसके बारे में डिटेल में देखेंगे। अभी हम देखते हैं उनका रेवेन्यू मिक्स क्या है, यानी कौन कौन से बिजनेस सेगमेंट से उनके कंप्लीट रेवेन्यूज आते हैं। तो इसमें आप देखो तो मेजरली चार बिजनेस सेगमेंट्स है, जैसे कि इंटरमीडिएट्स और अदर्स, स्पेशलिटी केमिकल्स, फॉर्मुलेशंस और एपीआई। और एपीआई ये जो उनका बिजनेस सेगमेंट है इससे सबसे ज्यादा रेवेन्यूज आते हैं। 2017 में आप देखोगे तो aarti drugs का जो एपीआई का सेगमेंट है उससे 80% के रेवेन्यूज आए थे। लगभग 13% के उनके जो रेवेन्यूज है वो फॉर्मुलेशन के बिजनेस से आए थे। 3% के जो रेवेन्यूज है वो स्पेशलिटी केमिकल्स और इंटरमीडिएट से आए थे। और 2020 में आप देखोगे तो उनका जो एपीआई का सेगमेंट है वो करंटली भी एक डोमिनेटिंग सेगमेंट है, जिससे सबसे उनके ज़्यादा रेवेन्यूज आते हैं, 79.8% के है। 11.5% के उनके रेवेन्यूज फॉर्मुलेशन के बिजनेस से आते हैं और इंटरमीडिएट के बिजनेस सेगमेंट से 5% और स्पेशलिटी केमिकल्स के बिजनेस से 3%। स्पेशलिटी केमिकल के बिजनेस के रिलेटेड वो कंपनी करंटली capex कर रहा है, इसके डिटेल्स हम आगे जाके देखेंगे। और ये capex कंप्लीट होने के बाद स्पेशलिटी केमिकल्स ये जो डिवीजन है उससे काफी ज्यादा रेवेन्यूज आ सकते हैं। अभी हम देखते हैं कि जो अलग-अलग थेराप्यूटिक कैटेगरीज है एपीआई सेगमेंट में, उसमें बेसिकली रेवेन्यू का क्या कंट्रीब्यूशन है। तो एपीआई सेगमेंट में मेजर कैटेगरीज आप देखोगे तो एंटीबायोटिक है, एंटी प्रोटोजोल है, anti inflammatory, anti diabetic, anti fungal, ये basically total 5 major categories है, जिसमें एंटीबायोटिक ये जो कैटेगरी है वो सबसे बड़ा कैटेगरी है, जिससे 45% के रेवेन्यूज आते हैं एपीआई सेगमेंट के। उसके बाद में एंटी प्रोटोजोल है, 16% का कंट्रीब्यूशन है, एंटी इंफ्लेमेटरी से 11% आते हैं, एंटी डायबिटिक से 10%, एंटी फंगल से 7% और उसके बाद में कार्डियो प्रोटेक्टेंट, स्पेशलिटी केमिकल्स और अदर से जो रिवेन्यू रेवेन्यूज है उसके डिटेल्स मैंने यहाँ पर शेयर किए हैं। और ये जो सारे अलग-अलग एपीआई aarti drugs मैन्युफैक्चर करता है तो उसके रिलेटेड अभी हम उनकी इंस्टॉल कैपेसिटी कितनी है, प्रोडक्शन कितना होता है, कैप्टिवली यानी रॉ मटेरियल जैसे वो कंज्यूम कितने करते हैं और टोटल नेट प्रोडक्शन कितना है। तो यहाँ पर आप देखो तो जो इंस्टॉल कैपेसिटी है 2020 ईयर में वो 43,060 मैट्रिक टन की है। उसमें से जो फाइनेंशियल ईयर 2020 में प्रोडक्शन हुआ है वो 32,753 मैट्रिक टन का था और इसमें से 7,162 मैट्रिक टन कैप्टिवली कंज्यूम किया था। इसका मतलब उन्होंने as a raw material use किया था उनके फाइनल प्रोडक्ट बनाने के लिए। अभी हम aarti drugs के जो तीनों मेजर सेगमेंट्स है, जैसे कि उनका एपीआई का सेगमेंट, फॉर्मुलेशन का सेगमेंट और स्पेशलिटी केमिकल का सेगमेंट, इसमें करंटली क्या चेंजेस आ रहे हैं या आगे जाके कंपनी क्या capex करने वाली है और उससे फ्यूचर में कितने रेवेन्यूज आ सकते हैं, इस सब के बारे में डिस्कस करेंगे। तो पहला उनका जो एंटी डायबिटिक का कैटेगरी है उसमें आप देखोगे तो उन्होंने एक सेकेंड फेज का जो एक्सपांशन था उसको 2020 में कंप्लीट किया, जिसमें उनकी जो मैन्युफैक्चरिंग कैपेसिटी है मेटफॉर्मिन की उसको उन्होंने 1000 मैट्रिक टन पर मंथ के लिए इंक्रीज किया है। फ्लोरोक्विनोलोज ये जो उनका सेगमेंट है, जैसे कि उसके बारे में मैंने पहले बताया, अलग अलग फ्लॉक्सेसिन आते हैं ये सेगमेंट में। तो यहाँ पर आप देखोगे तो वो Ciprofloxacin, जेमीफ्लॉक्सेसिन, Levofloxacin और Ofloxacin ऐसे अलग अलग फ्लॉक्सेसिन मैन्युफैक्चर करते हैं और मेजरली उनके जो सारे फ्लॉक्सेसिन है उसके रिलेटेड उनका बैकवर्ड इंटीग्रेशन है। कुछ जो रॉ मटेरियल्स है वो फिलहाल में भी चाइना से इंपोर्ट कर रहे हैं, पर इसका जो परसेंटेज टर्म्स में आप देखोगे तो वो सिर्फ 15 टू 20% का है। और इसका भी जो चाइना का डिपेंडेंस है रॉ मटेरियल्स के लिए वो कम करने के लिए वो ग्रीनफील्ड कुछ एक्सपांशंस कर रहे हैं, या इसके अलावा थर्ड पार्टी से या बाकी इंडियन मैन्युफैक्चरर्स है या जो अल्टरनेटिव सोर्सेस है वो aarti drugs फाइंड कर रहा है, ताकि उनका जो डिपेंडेंसी होगा चाइना से वो काफ़ी कम हो जाएगा। यहाँ पे रिसेंटली आप देखोगे तो उनके जो मेजरली Ofloxacin और Ciprofloxacin जो प्रोडक्ट्स है उस पर इंडियन गवर्नमेंट ने आप देखो तो एंटी डंपिंग ड्यूटी लगाया था, इसीलिए ये जो स्टॉक है आप देखो तो इतना बढ़ गया है। उसका एक रीजन एंटी डंपिंग ड्यूटी का भी है और दूसरा रीजन ये भी है कि चाइनीज जो प्रोड्यूसर्स है उन्होंने ये जो फ्लॉक्सेसिन है या जो एपीआईज है उनके जो प्राइजेस है वो ऑलरेडी इंक्रीज किया है। और इसके अलावा जो सेकेंड रीजन है कि aarti drugs के जो वॉल्यूम्स है वो भी काफी बढ़ गए थे, क्योंकि उन्होंने लास्ट कुछ ईयर्स में काफी हैवी capex किया था और इसीलिए वॉल्यूम्स और प्राइस दोनों का इंक्रीज होने से उनके जो रेवेन्यूज है वो रेवेन्यूज बढ़ गए और इसीलिए उनके जो प्रॉफिट्स है वो भी काफी तेजी से इंक्रीज हुए हैं। एंटी प्रोटोजोल ये जो उनका कैटेगरी है उसमें आप देखोगे तो वो इंक्रीमेंटल कुछ एक्सपांशंस कर रहे हैं, डाउनस्ट्रीम जो प्रोडक्ट्स है उसमें वो इंप्रूवमेंट कर रहे हैं। और जो पीएलआई स्कीम है इंडियन गवर्नमेंट का यानी प्रोडक्ट लिंक इंसेंटिव स्कीम, उसमें भी उन्होंने अप्लाई किया है। बैकवर्ड इंटीग्रेट करने के लिए भी वो यहाँ पर काम कर रहे हैं एंटी प्रोटोजोल ये कैटेगरी में। इसके बाद में एंटी फंगल में आप देखोगे तो एंटी फंगल में भी उन्होंने बैकवर्ड इंटीग्रेट किया है, यानी वो जो रॉ मटेरियल है वो खुद ही बना रहे हैं। और ये कैटेगरी में aarti drugs का वर्ल्ड वाइड एक लीडिंग पोजीशन। स्पेशलिटी केमिकल्स ये जो उनका डिवीजन है इसमें आप देखोगे तो आगे जाके वो बहुत ज्यादा हैवी capex करने वाले हैं। कुछ ग्रीन फील्ड के जो capex है वो फिलहाल में वो कर रहे हैं, गुजरात में उनका capex हो रहा है या एक्सपांशन हो रहा है। और इसमें वो क्लोरोसल्फोनेशन ये जो केमिकल है या ये जो प्रोसेस है इसके रिलेटेड वो capex कर रहे हैं।
इसका जो टोटल अमाउंट है वो 200 टू 300 करोड़ का है और ये जो capex है उसको वो एक फेज वाइज कर रहे हैं, जिससे उनके 2022 फाइनेंशियल ईयर के बाद में जो रेवेन्यूज है उनमें कंट्रीब्यूशन होगा। उसके बाद में उनका फॉर्मुलेशन या और एक सेगमेंट है, इसमें आप देखोगे तो उन्होंने पिनाकल चिली, ये उनका एक सेपरेट सब्सिडरी उन्होंने लॉन्च किया था। और फॉर्मुलेशन का जो सेगमेंट है वो फिलहाल में तो काफ़ी छोटा सेगमेंट है, इससे रेवेन्यूज काफ़ी कम आते हैं, पर ये जो सेगमेंट है वो कंपनी को ये लग रहा है कि काफ़ी तेज़ी से यहाँ पे ग्रो कर सकता है और वो यहाँ पर एक्सपोर्ट पे भी काफ़ी फोकस कर रहे हैं। aarti drugs का तारापुर में एक मल्टीपर्पज प्लांट है जिसमें वो एक्सपांशंस कर रहे हैं, वो capex करने वाले हैं 2021 ये फाइनेंशियल ईयर में एंटी डायबिटिक ये जो कैटेगरी है उसमें, और इसका जो यूज होगा वो यूरोपियन मार्केट्स में होगा। एंटी इन्फ्लेमेटरी ये आप देखो तो उनका और एक कैटेगरी है जिससे उनके रेवेन्यूज आते हैं, जिसमें वो ब्राउन फील्ड का एक्सपांशन कर रहे हैं, यानी एग्जिस्टिंग जो प्लांट होता है उसमें यदि आप और कैपेसिटी का एडिशन करते हो तो उसको ब्राउन फील्ड एक्सपांशन कहा जाता है। यदि आप कंप्लीटली नया प्लांट लगा रहे हो तो उसको ग्रीन फील्ड एक्सपांशन कहा जाता है। तो ये जो एक्सपांशन है वो 2020 कैलेंडर ईयर के एंड में कंप्लीट हो जाएगा। यहाँ पर एक्चुअल में कैलेंडर ईयर होना चाहिए और फाइनेंशियल ईयर नहीं। और ये एक्सपांशन कंप्लीट होने के बाद aarti drugs के जो रेवेन्यूज है उसमें और ग्रोथ आ सकती है। aarti drugs के जो दो इंडिया में प्लांट्स है उसमें आप देखो तो यूएसएफडीए ने 2015 में इंपोर्ट अलर्ट जारी किया था, यानी 483 का जो लेटर है वो उन्होंने aarti drugs को दिया था। और ये इंपोर्ट अलर्ट के अकॉर्डिंगली aarti drugs कोई भी उनके जो प्रोडक्ट्स है वो यूएस में सेल नहीं कर सकता। पर 2015 में aarti drugs के जो टोटल सेल्स के वॉल्यूम्स थे उसमें से यूएस का जो कंट्रीब्यूशन था वो सिर्फ 1% का था। और इसीलिए उन्होंने लिखा है कि यहाँ पे उनकी जो टॉप लाइन है और जो बॉटम लाइन है उसमें कोई भी ज़्यादा सिग्निफिकेंट इंपैक्ट नहीं आएगा। और ये जो प्लांट है वो aarti drugs फिलहाल में 50% कैपेसिटी यूटिलाइजेशन पे चला रहा है और इससे जो प्रोडक्ट मैन्युफैक्चर हो रहे हैं उनको वो यूरोप में सेल कर रहे हैं, क्योंकि यूरोप में जो रेगुलेशंस है वो अलग है कंपेयर टू जो यूएस में रेगुलेशंस है। और यूएस के रेगुलेशंस को मीट करने के लिए aarti drugs ने फिलहाल में उनको ये बोला गया कि आपको थर्ड पार्टी का जो ऑडिटर है उससे आपको ऑडिट करना होगा आपके प्लांट का, और बाद में यूएसएफडीए फिर से यहाँ पर एक इंस्पेक्शन करेंगे और यदि उनको सारी जो चीज़ें वो सही लगती है तो यूएसएफडीए ने ये जो बैन किया था aarti drugs के प्रोडक्ट्स को यूएस में सेल करने के लिए उनको वो निकाल सकते हैं। तो aarti drugs के अकॉर्डिंगली सपोज वो ऐसा अचीव कर पाते हैं तो ये सिंगल प्लांट से उनके जो रेवेन्यूज हो गए वो 7200 करोड़ के रेवेन्यूज उनको ये प्लांट से मिल सकते हैं। अभी हम aarti drugs के टोटल जो मैन्युफैक्चरिंग के प्लांट्स है या जो फैसिलिटीज है उसके डिटेल्स देखते हैं। तो महाराष्ट्र में उनके टोटल 9 फैसिलिटीज है, गुजरात में उनके 2 फैसिलिटीज है और इसके अलावा aarti drugs का पिनाकल ये जो सब्सिडरी है इसका और एक प्लांट है और इसका जो यूज है वो जनरली फॉर्मुलेशन ये जो सेगमेंट है उसके रिलेटेड अलग अलग ड्रग्स मैन्युफैक्चरिंग में होता है। तो टोटल aarti drugs के इंडिया में 13 मैन्युफैक्चरिंग के प्लांट्स हैं जिसमें वो फॉर्मुलेशंस और एपीआई या इसके अलावा स्पेशलिटी केमिकल्स मैन्युफैक्चर करते हैं।
और इसके अलावा उनके और थर्ड पार्टी से कुछ टाइप्स भी है, यानी यदि उनको और कुछ मैन्युफैक्चरिंग करना है तो इंडिया में जो बाकी फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट रिलेटेड मैन्युफैक्चरर्स है उनसे भी वो मैन्युफैक्चर करा सकते हैं। aarti drugs डोमेस्टिक मार्केट में उनके जो टॉप टेन प्रोडक्ट्स है उसमें मार्केट लीडर है। इसमें से जो उनके टॉप मोस्ट क्लाइंट है वो सिर्फ 2.93% के जो रेवेन्यूज है उसमें कंट्रीब्यूशन करता है। इसका मतलब काफ़ी डाइवर्सिफाइड उनके क्लाइंट्स है। और जो टोटल टॉप टेन क्लाइंट्स है वो उनके टोटल रेवेन्यूज का 24.81% का कंट्रीब्यूशन करता है। यानी यहाँ पर भी आप देख सकते हो कि काफ़ी डाइवर्सिफाइड उनके क्लाइंट्स है। एक्सपोर्ट में आप देखोगे तो उनका जो टॉप मोस्ट क्लाइंट है वो सिर्फ थ्री परसेंट का कंट्रीब्यूशन करता है, यानी एक्सपोर्ट में भी aarti drugs ने काफ़ी डाइवर्सिफिकेशन किया है। और जो टोटल टॉप टेन एक्सपोर्ट के क्लाइंट्स है उनका जो कंट्रीब्यूशन है वो सिर्फ 19.64% है उनके टोटल एक्सपोर्ट सेल्स का। और aarti drugs अलग अलग जो प्रोडक्ट मैन्युफैक्चर करते हैं उसमें से जो टोटल टॉप टेन प्रोडक्ट्स है उसका जो कंट्रीब्यूशन है टोटल सेल्स में वो 76.43% का है, यानी यहाँ पर वो काफ़ी ज़्यादा है। पहले ये थोड़ा कम था और फिलहाल में aarti drugs सिर्फ ऐसे ही प्रोडक्ट्स पे फोकस कर रहा है जिससे उनके ज़्यादा रेवेन्यूज आए, और जो ऐसे प्रोडक्ट्स है जिसमें ज़्यादा ग्रोथ नहीं है या उनके जो रेवेन्यू का कंट्रीब्यूशन कम है उस पर वो ज़्यादा फोकस नहीं कर रहे हैं। तो इससे हमें ये दिखाई देता है कि aarti drugs ने उनके जो कस्टमर्स है उसमें तो डाइवर्सिफिकेशन किया है, पर उनके जो टोटल अलग अलग प्रोडक्ट्स है उसमें उन्होंने ज़्यादा डाइवर्सिफिकेशन नहीं किया है। इसके अपोजिट उन्होंने प्रोडक्ट्स में कॉन्सेंट्रेट किया है और इससे aarti drugs के जो रेवेन्यूज है और प्रॉफिट जो है वो काफ़ी बढ़ गए हैं। अभी हम देखते हैं कि टोटल कौन कौन से कंट्रीज़ में aarti drugs एक्सपोर्ट करता है। तो टोटल आप देखोगे तो हंड्रेड फोर कंट्रीज़ में aarti drugs का एक्सपोर्ट है और इसमें टॉप कंट्रीज़ देखोगे तो Brazil, Egypt, Pakistan, Indonesia, Iran ऐसे अलग अलग टॉप कंट्रीज़ है। और यहाँ पे जो रेगुलेटेड मार्केट है उसमें aarti drugs के 53% के एक्सपोर्ट होते हैं, सेमी रेगुलेटेड मार्केट्स में 44% के और नॉन रेगुलेटेड मार्केट में थ्री परसेंट के। इसके डिटेल्स आप यहाँ पे देख सकते हो। जैसे कि एशिया में उनके 51% के एक्सपोर्ट्स है, यूरोप में 13% के, नॉर्थ अमेरिका 7%, अफ्रीका 11% और लैटिन अमेरिका 8%। तो aarti drugs के जो यूएसए में एक्सपोर्ट्स है वो काफ़ी कम है, क्योंकि जैसे कि मैंने आपको पहले बताया कि उनका जो यूएसएफडीए का प्लांट है उसको फिलहाल में अब तक अप्रूवल नहीं मिला है। उनको 483 का इंपोर्ट अलर्ट लगाया था यूएसएफडीए ने, और यदि वो क्लियर हो जाता है तो काफ़ी यहाँ से एक बड़ा अपॉर्चुनिटी मिल सकता है। मैनेजमेंट को ये एक्सपेक्टेड है कि टोटल जो रेवेन्यूज हो गए वो प्लांट से वो लगभग 7200 करोड़ के उनके टोटल रेवेन्यू यहाँ से आ सकते हैं, यानी उनके प्रॉफिट्स में आगे जाके काफ़ी आप देखो तो हैवी इंक्रीज हो सकता है, पर इसके लिए कुछ समय लगेगा जब तक यूएसएफडीए उनको अलाउ नहीं करता। अभी हम aarti drugs के जो अलग अलग क्लाइंट्स है इसके डिटेल देखते हैं। तो यहाँ पर आप देखो तो सिप्ला हो गया, फाइजर हो गया, या इसके अलावा एबॉट या टॉरेंट फार्मा, लुपिन, ऐसे अलग अलग आप देखो तो फार्मास्यूटिकल जो मैन्युफैक्चरर्स है वो उनके क्लाइंट्स है और ये काफ़ी बड़े मैन्युफैक्चरर्स है, इंडिया के भी है और आउट ऑफ इंडिया के भी मैन्युफैक्चरर्स है। रिसेंटली आप देखोगे यानी थर्ड सितंबर को यहाँ पे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने जो Ciprofloxacin ये जो एपीआई है उसको एंटी डंपिंग ड्यूटी लगाया था चाइना से जो इंपोर्ट हो रहा है इसके रिलेटेड। और aarti drugs आप देखोगे तो वो Ciprofloxacin मैन्युफैक्चर करते हैं और उसके रिलेटेड उनको काफ़ी यहाँ पर बेनिफिट मिल जाएगा। टोटल जो इंपोर्ट ड्यूटी है वो 0.94 डॉलर टू 3.29 डॉलर पर केजी के लिए है, वो डिपेंड करता है कि टोटल क्वांटिटी कितना है। तो यहाँ पर aarti drugs के लिए काफ़ी बेनिफिट हुआ है। इसके अलावा government product link incentive scheme पर काम कर रही है और टोटल 53 ऐसे अलग अलग जो एपीआईज है उन्होंने आइडेंटिफाई किए हैं। इसमें से आप aarti drugs के देखोगे तो मेटफॉर्मिन हो गया, या इसके अलावा Ciprofloxacin, Enrofloxacin, Ofloxacin और लीवोफ्लॉक्सेसिन ऐसे जो अलग अलग प्रोडक्ट्स है वो aarti drugs यहाँ पर मैन्युफैक्चर करते हैं। और इसमें से जो Ciprofloxacin और Ofloxacin है उसमें ऑलरेडी जो एंटी डंपिंग ड्यूटी है वो गवर्नमेंट ने लगाया है। बाकी भी जो एपीआईज है उसके रिलेटेड गवर्नमेंट काम कर रही है और उनका ये प्लान है कि एपीआई मैन्युफैक्चरिंग ये जो सेगमेंट है उसको कैसे बूस्ट मिल सके। अभी हम उनकी डेट टू इक्विटी देखते हैं तो डेट टू इक्विटी आप देखोगे तो 2016 में 1.29 टाइम्स था और कंटिन्यूसली आप यहाँ पर देखो तो फॉल हुआ है। फिलहाल में जो डेट टू इक्विटी है वो 0.52 टाइम्स है और यहाँ पर काफी कंफर्टेबल पोजीशन में है फिलहाल में aarti drugs का जो बिजनेस है। अभी हम सबसे इंपॉर्टेंट डिस्कशन करेंगे जो operating cash flows, capex और free cash flows का होता है। तो 2016 में आप उनके operating cash flows देख सकते हो, ब्लू कलर में 133 करोड़ के थे। इसमें से उनका जो capex है वो 99 करोड़ का उन्होंने किया था। यानी आप operating cash flows और capex को सब्ट्रैक्ट करोगे तो आपको free cash flows मिल जाएंगे जो 33 करोड़ के थे। उसके बाद में 2017 में उन्होंने 66 करोड़ के पोस्ट किए। यहाँ पर उनका जो फ्री कैश फ्लो था वो एक्चुअल में निगेटिव था क्योंकि उन्होंने जो capex किया था वो ज़्यादा किया था compare to operating cash flows. 2019 में वो 69 करोड़ के हो गए और 2020 में free cash flows जो है वो 203 करोड़ के हो गए। तो आप टोटल फाइव ईयर के कंपैरिजन में देखोगे, क्योंकि जब भी आप कैश फ्लोज को स्टडी करते हो तो आपको सिंगल ईयर के लिए नहीं देखना है, फाइव या टेन ईयर के बेसिस में आपको देखना होगा। तो operating cash flows last five years के आप यदि उसका सारा एडिशन करते हो तो आपको 769 करोड़ का मिल जाएगा। टोटल capex उन्होंने लगभग 402 करोड़ का किया है। और यदि आप operating cash flows minus capex करोगे यानी 769 माइनस 402, इसका आंसर आपको 367 करोड़ का मिल जाएगा। पर ये 367 करोड़ के जो free cash flows है लास्ट फाइव इयर्स के, उसमें से जो मेजर कैश फ्लोज है यानी 203 करोड़ के जो कैश फ्लोज है वो आप देखोगे तो उन्होंने 2020 में ही किए थे। यानी मेजरली उनका जो बिजनेस में टर्न अराउंड हुआ है वो करंट के ईयर में हुआ है, फाइनेंशियल ईयर 2020 और फाइनेंशियल ईयर 2020 में और वो इंप्रूव हो सकता है यदि इंडियन गवर्नमेंट कुछ एंटी डंपिंग ड्यूटी लगाती है, या इसके अलावा उनके जो capex होने वाले हैं स्पेशलिटी केमिकल ये सेगमेंट में, या इसके अलावा जो एपीआई सेगमेंट में वो और capex कर रहे हैं, तो इसके जो रिजल्ट्स हो गए वो हमें नेक्स्ट दो या तीन सालों में दिख सकते हैं। तो फिलहाल में तो मुझे aarti drugs का बिजनेस काफी अच्छा लग रहा है, मैनेजमेंट ने भी यहाँ पर काफी अच्छा काम किया है। मोस्ट ऑफ द उनके जो प्रोडक्ट्स है उसमें aarti drugs वर्ल्ड में नंबर वन है और इससे उनको काफ़ी बेनिफिट मिल जाएगा और वो लोएस्ट कॉस्ट प्रोड्यूसर भी है। तो करंटली जो स्टॉक है वो मेरे पोर्टफोलियो में होल्ड नहीं कर रहा हूँ, मैंने उसको वॉच लिस्ट में रखा है और कुछ मुझे सपोज करेक्शन मिलता है और फ्यूचर में अर्निंग्स का कुछ विजिबिलिटी मुझे आता है तो ये स्टॉक मैं मेरे पोर्टफोलियो में ऐड कर सकता हूँ। ये जो हमने काफ़ी डिटेल में डिस्कस किया aarti drugs का जो business model है इसके रिलेटेड, तो आपका यहाँ पर क्या ओपिनियन है? आपको क्या लगता है कि जो एपीआई मैन्युफैक्चरर्स है उनके जो रिसेंटली प्रॉफिट काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज हो गए हैं वो क्या आगे जाके सस्टेनेबल हो सकते हैं क्या? और इसके अलावा यदि आपको और भी जो मैन्युफैक्चरर्स है एपीआई इंडस्ट्री में जैसे कि लॉरस लैब या न्यूलैंड लैब, इसके रिलेटेड एक सेपरेट वीडियो चाहिए होगा तो आप मुझे नीचे कमेंट में लिख के बता सकते हो। मेरा जो कंप्लीट एनालिसिस है ये सारे स्टॉक्स के बारे में मैं आपके साथ शेयर करूंगा। आपको ये नोटिफिकेशन आपको आगे जाके भी मिलते रहे। और ये वीडियो आप आपके फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कीजिए ताकि ये जो सारा डिटेल एनालिसिस मैंने ये वीडियो में किया है उससे उनको भी बेनिफिट मिल जाएगा।